हेलो एप्रिवन तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर के रहे हूं ट्राइक कलर यानि कि तिरंगा स्टाइल सुजी की ढोकला की रेश्पी और इसे बिना किसी फूड कलर के पहुत ही असान तरीके से बनाएं अब देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम से बना हुआ है हमारा सुजी का ढोकला तिरंगा स्टाइल में तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो अगर पसंद आएगा ते वीडियो को लाइक चैनल पे नहें तो चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें तो इसे बनाने के लिए क्या करना है हमें कि यहां मिक्स कर लेंगे इस तरह से मिक्स करने के बाद इसको क्या करना है हमें कि इसमें थोड़ा सा क्या करेंगे कि पानी डालेंगे जिससे कि थोड़ा सा गढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे पानी डाल करके क्या करेंगे इसको अच्छे से मिलाएंगे और मिलाने के बद क्या करना है हमें कि इसको ढग करके रख देना है क्योंकि सूजी पुरा जो दही और पानी हमने डाली है इसको सोग करेगी तो सूजी जो है पुरा अच्छे से फूल जाती है तो इसलिए क्या करेंगे कि इस तरह से हमें ढग देना है लग बग 10 मिनिट के ल कि यहां पर मैंने केकटिन का इस्तेमाल कर एक तो केक तील लगा देंगे आपको इसा भी बर्दन का यूज़ कर सकते हैं तेल लगाने से चिपकेगा नहीं अब एक बाउल में जो हमने सुजी का जो भैटर है निकाल के रखी है इसमें क्या करेंगे कि डालेंगे गाजर का मैंने यहाँ पेस्ट बनाएंगे एक दम से पेस्ट नहीं की है हलका दरदरा ही हमने इसको पीस करके तयार करी है तो इस तरह से इसमें डालेंगे बढ़िया सा कलर आने तक इसमें हमें गाजर का जो पेस्ट है मिला लेना है दुसरा बावल में मैंने क्या करी है कि धनिया और पुदीना का मैंने चटनी बनाई है और इस तरह से दुसरा बावल में हमने इसको डाल दी है ये ग्रीन कलर तयार हो चुका है तो इस तरह से हमने ग्रीन कलर और और औरेंज कलर बना करके तयार कर ली है जब से पहले क्या करे कि आपक रहें तब तक क्या करनाना है इसमें नहीं करते हैं करें मैं यह खता हुआ है तो यह में कर देथ यह कर हैं के बाद पठाए है और अर अच्छे टाम पानी हिर्ट नई हमें भाट लैसा अशिति जस्छाbased लिए झाल aus तो फ्रूरेटर офण प्रूर्ट ऊक्षित इनला फ्रमचा, लोल में कुलरेंगे लिए अच्छा लिए टो मैं यदिए मिक्स बख़ने ऊक्रीटक भी नवाहो जोग मों आपके जो है बैटर रेड़ी हो चुका है तब इस तरह से इसके उपर भी हमें इस तरह से रख देना है और इसको क्या करेंगे कि 15-20 मिनट तक तिमी आज पर इसको पकने देंगे और इसको बिच पिच में चेक करते रहेंगे और इस तरह से देख सकते हैं ढ़कन हटाएंगे तो करेंगे स्टॉप बंद कर देंगे थोड़ी देर इसको ठंडा होने के लिए रख देना है हमें ठंडा होने पर क्या करेंगे कि इस तरह से साइड साइड में चौकु लगाएंगे जिससे कि आसानी से यह निकल जाए तो चारो तरफ इस तरह से चौकु लगा देंगे और इ यह हमारा जो पैन है, जो बरतन केक्टिन में बिल्कुल भी चिपका नहीं है, बहुत ही बढ़ियां सा यह निकल के आया है, देख सकते हैं, काफी अच्छे से पक चुका है, काफी ज़्यादा यह स्पॉंजी भी बन करके तयार हुआ है, और बहुत ही टेस्टी भी बना है, क् इसको हमें तड़का लगाना है, जिससे कि एक दम से सुपर टेस्टी लगई है खाने में, तो इसके लिए मैंने क्या करी है, कि यहां पर इस टॉपर मैंने पैन रखती है, अब पैन में डाल देंगे तेल, तेल गर्म होने पर क्या करेंगे, कि इसमें डाल देंगे एक हिंग डाली है, तो हिंग डाल देंगे इसमें, और इसमें डाल देना है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, और इसमें डालना है हमें आदे निम्बू करस इसमें डाल देंगे, इस तरह से इसमें निचोड़ देंगे, जिससे कि एक दम से बढ़िया से इसका टेस्ट इसके उपर इस तरह से हमें रख देना है देखिए कितना बनिया यह एकदम से सुपर टेस्ट ही है हमारा डोकला जो है बन करके तयार हुआ है जिससे बनाना बहुत ज़्यादा असान है तो इस तरह से देख सकते हैं कितना पढ़िया से इसका लूग भी आ रहा है तो चलिए इसको कट भी कर लेते हैं, तो कट करने के लिए मैंने यहां पर क्या करी है, कि चाकू से इस तरह से काट ली है, अब जैसे भी काटना चाहे काट सकते हैं, आपने मन पसंद शेप में इसको कट कर सकते हैं, तो देखिए, चाकू में भी बिल्कुल भी नहीं ची पक रहा है, इस करके तियार हुआ है तो हमने यहां पर काट करके प्लेट में रख लिए देख सकते हैं कितना प्यारा से इसका लूख आया है बहुत ही ज़्यादा टेस्ट ही और बहुत ही असान से हमारा सूजी का तिरंगा स्टाइल टोकला बन करके तियार हो चुका है जिसे बनाना बहुत